हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel SK TEACH channel पर। दोस्तों जैसा कि सभी को पता ही होगा, बाईस तारीख को आपका जो गणित का पेपर है कक्षा दसवीं वाले सभी छात्रों का, तो मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। यहाँ से आपको दोस्तों मैं ये पार्ट वन है, ठीक है, पार्ट वन और पार्ट टू में अगर आप कर लेंगे तो मैं गारंटी है यहाँ पर जो आपके अस्सी नंबर क्वेश्चन आने वाले हैं साठ से सत्तर नंबर आसानी से आपके यहाँ से देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, आपके लिए बेनिफिट होने वाला है कि कौन-कौन सी क्वेश्चन मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। तो बहुत ज़्यादा आईएमपी क्वेश्चन है। तो पार्ट वन है, पार्ट टू बहुत जल्द आने वाला है, ठीक है। जैसे ही कमेंट ज़्यादा आएंगे तो वही भी अपलोड कर दिया जाएगा। पार्ट टू बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और लास्ट में आप के लिए टिप्स भी शेयर करूँगा कि आपको मैथ में किस तरीके से आपको यहाँ पर सॉल्व करना चाहिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पर देख सकते हैं बारह और पंद्रह का एच सी एफ होगा। तो बारह और पंद्रह का एच सी एफ क्या होगा, एच सी एफ निकालना आना चाहिए आपको। तो ये आपको यहाँ पर अगर यहाँ पर संख्या चेंज करता है तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन एच सी एफ आपको निकालना आना चाहिए। इसके आंसर भी बताऊंगा मैं आपको। रेखिक बहुपद ए एक्स प्लस बी का शून्यक होगा, यहाँ पर यह पूछा गया है। तीन छः नौ का मान सत्ताईसवां पद कौन सा रहेगा, यहाँ पर यह पूछा गया है। तो इस तरीके से सभी क्वेश्चन दिए गए हैं यहाँ पर। यहाँ पर हमने इसके आंसर भी दिए गए हैं। फर्स्ट का होगा आपका तीन हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, दूसरे का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन रहेगा, तीसरे का नवा यहाँ पर रहेगा इसका आंसर। और मूल बिंदु के निर्देशांक, मूल बिंदु के निर्देशांक हमेशा जीरो जीरो बनते हैं, आप सभी को पता है। यहाँ पर जो आपकी एक्स अक्ष बनती है और जो वाई अक्ष अक्ष बनती है, यहाँ पर जो मूल बिंदु ये होता है आपका, यहाँ पर मूल बिंदु बनता है, इसका हमेशा जीरो जीरो बनता है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये आपको क्वेश्चन ध्यान में रखना होगा, ठीक है। ये आपका पांचवा क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन का आपका दो मात्रक हो जाएगा। और प्रथम पांच संख्याओं पूर्ण संख्याओं का माध्य क्या होगा, तो प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का माध्य बताया गया है यहाँ पर, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा दो। इस तरीके से ये इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, एक बार रिवाइज कर लीजिएगा इन सभी क्वेश्चनों को।
आपको भी पढ़ाई में डाउट आते हैं तो डाउटनट के साथ करिए सभी क्वेश्चनों को आउट। सबसे पहले आप अपने क्वेश्चन की फ़ोटो कीजिए और उसे अच्छी तरीके से क्रॉप कीजिए और तुरंत उसका पाइए Video solution। अब पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी डाउटनट ऐप के साथ, या फिर आपके सिक्स से ट्वेल्थ तक हो, आईआईटी जी नीट का सवाल हो, या फिर सीबीएसई यूपी बिहार राजस्थान या फिर अदर स्टेट का हो, या फिर आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ बायोलॉजी या साइंस का सवाल हो, सभी सवालों के आंसर आपको मिलेंगे डाउटनट ऐप पर। साथ में क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक आईआईटी जी जी और नीट की ऑनलाइन क्लासेस भी आपको डाउटनट पर मिलेगी। लाखों छात्र डाउटनट से पढ़कर नंबर वन रैंक ला रहे हैं, तो आज ही डाउटनट ज्वाइन कीजिए और नंबर वन रैंक लाइए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।
को फटाफट से अगर आपको जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तैयारी करना है तो किस तरीके से तैयारी करना है, तो आप यहाँ पर वेबसाइट पर जाकर मॉक टेस्ट दे सकते हैं फ्री में बिल्कुल। यहाँ पर देख लीजिए क्वेश्चन दिए गए हैं रिक्त स्थान के दो। समीकरण दो एक्स प्लस वाई बराबर के में यदि एक्स बराबर दो है वाई बराबर एक है तो के का मान क्या होगा। तो जैसे ही आप इसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर एक्स बराबर दो रखेंगे इस संख्या में, वाई बराबर एक रखेंगे, तो यहाँ से के का मान कितना आएगा, के का मान यहाँ पर पाँच देखने को मिल जाएगा आपका।
भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल बराबर शेषफल होता है, ठीक है, ये तो आपको याद ही होना चाहिए। सभी वर्ग कैसे होते हैं? सभी वर्ग दोस्तों समरूप होते हैं, ये आपको पता ही होगा। वृत्त की दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा क्या कहलाती है दोस्तों? ये आपके क्या कहलाती है? छेदक रेखा कहलाती है। माध्य बराबर क्या होता है? तो ये सूत्र होता है, ये आप इस, इस सूत्र को अच्छी तरीके से याद जरूर कर लीजिए, कई बार पूछा गया है और इससे कई सवाल भी बनते हैं। प्रायिकता का मान सदैव दोस्तों किसके बीच में होता है? जीरो और एक के बीच में हमेशा रहता है, ये आपको पता ही होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किसी असंभव घटना की प्रायिकता हमेशा जीरो होती है। जो असंभव घटना होगी प्रायिकता उसका मान हमेशा शून्य होगा, और प्रायिकता का मान सदैव किन के बीच में यहाँ पर वेरी करता है? तो ये आपका जीरो और एक के बीच में करता है। ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें, यहाँ पर साइन थीटा, तो साइन थीटा क्या हो जाएगा? साइन थीटा यहाँ पर साइन थीटा हो जाएगा लंब बटे कर्ण। तो आपको जैसे पता होगा लाल बटे का, का ये आपको यहाँ पर पता होगा लाल बटे का, ठीक है। तो यहाँ पर पहला साइन रहता है, दूसरा कॉस, तीसरा टेन रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर साइन है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये लंब है और नीचे बटे में क्या कर्ण है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा लंब बटे कर्ण। इस तरीके से याद रखिएगा। और दूसरी संख्या भी आती है, यहाँ पर कॉस थीटा का पूछा जाए तो कॉस थीटा के भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है sec theta into cos theta, तो sec theta into cos theta इसका क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा sec theta into cos theta बराबर एक होता है, ये सभी को पता होगा, ठीक है। टेन तीस का मान कितना होता है, टेन तीस का मान कितना होता है ये आपको बताना है, तो ये हो जाएगा आपका ये वाला one upon under root three. Cot theta, तो कॉट थीटा ये हो जाएगा आपका यहाँ पर कॉट थीटा, कॉट थीटा का क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर आपका हो जाएगा ये वाला under root cosec square theta minus के वन, ये इस सूत्र ही होता है, ठीक है, इस तरीके से। और सेक नब्बे माइनस थीटा, तो सेक नब्बे माइनस थीटा है तो ये किसका क्या होगा, इसका हो जाएगा आपका कॉसेक, ये चेंज हो जाएगा कॉसेक में, ठीक है, नब्बे माइनस ठीक है। यहाँ पर संख्या दूसरी हो जाए, साइन हो जाए, कॉस हो जाए, टेन हो जाए, तो सारी संख्या आपको चेंज नब्बे माइनस थीटा, तो यहाँ पर इस तरीके से आपको सभी ध्यान में रखना होगा। टेन साठ का मान कितना होता है, टेन साठ का मान अंडर रूट तीन होता है, ये आपको ध्यान रखना, कई बार पूछा गया है। इस तरीके से सभी क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं, साथ में इनका आंसर भी बता रहे हैं, तो एक बार आप जरूर देखिएगा। नब चौरानवे और चार सौ चार का एच सी एफ लिखिए, तो इसे एच सी एफ आपको निकालना आना ही चाहिए। एच सी एफ का एक क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा दो, ठीक है। वृत्त को एक बिंदु पर स्पर्श करने वाली रेखा को क्या कहते हैं, तो स्पर्श रेखा कहलाती है, स्पर्श रेखा कहलाती है। वृत्त की त्रिज्याखंड का सूत्र क्या होता है, तो ये pi r square, pi r square into theta upon तीन सौ साठ डिग्री, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसे तो याद कर लीजिएगा। दो घात बहुपद की घात, दो घात बहुपद की कितनी घात होती है, तो दो घात बहुत आपको पता है, दो घात लिखा है, यानी कि यहाँ पर कितनी होगी दो घात, इनकी दो घात होंगी। और इस तरीके से अगर इस तरीके से x plus two x plus three लिखा हो जाए तो ये इसमें कोई घात नहीं है। अगर इस तरीके से लिखा जाए तो आपको यहाँ पर दो घात त्रिघात ये आपको सभी अच्छी तरीके से देखने, अच्छी तरीके से आना चाहिए।
यहाँ पर यह दिया गया है, यदि किसी द्विघात समीकरण का मूल वास्तविक एवं समान हो तो उस समीकरण के विविक्तर का मान होगा, तो उसका विविक्तर का मान हमेशा दोस्तों शून्य होगा, ये आपको ध्यान में रखना होगा। बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्र क्या होता है? तो बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है two pi R H, two pi R H होता है। और घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है यहाँ पर टू कोष्टक लंबाई इंटू चौड़ाई, यहाँ पर आप देख सकते हैं L B plus B H plus H L, यहाँ पर लंबाई ऊंचाई चौड़ाई यहाँ पर दर्शाया गया है, ठीक है, ये देख सकते हैं आप इस प्रकार से यहाँ पर, ठीक है। सत्य सत्य की बात करें यहाँ पर दोस्तों, फटाफट से मैं बता देता हूँ, यहाँ पर ए एक्स प्लस बी बराबर जीरो एक द्विघात समीकरण है तो असत्य हो जाएगा द्विघात समीकरण, ऐसा नहीं होता। A x square plus B x plus C बराबर जीरो, इस तरीके से यहाँ पर आप द्विघात समीकरण की डेफिनेशन को दे सकते हैं। दो चरों में एक रेखिक समीकरण में अनेक हल होते हैं, तो बिल्कुल सही है, दो चरों में एक रेखिक समीकरण में अनेक हल होते हैं, ये बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें, यदि ए बी सी समांतर श्रेणी में है तो ए बी बराबर A plus C upon two होगा, क्या यह सत्य है? दोस्तों ये बिल्कुल सत्य है यहाँ पर। अगले क्वेश्चन की बात करें, एन घात वाले बहुपद में के अधिकतम एन शून्यक होते हो सकते हैं, तो चौथे का यहाँ पर यह भी सत्य हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के अंतर के बराबर होता है, तो ये दोस्तों ये गलत हो जाएगा, क्योंकि एक समकोण त्रिभुज में कर्ण के वर्ग शेष दो भुजाओं के बराबर नहीं होते हैं, आपको पता होगा यहाँ पर, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ये बिंदु पी एक्स वाई के मूल बिंदु से दूरी under root x square plus y square होती है, क्या सही है? तो यह सत्य हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए हैं। इस यहाँ पर जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं इस तरीके से आप देख सकते हैं, यहाँ पर सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। अब बात करता हूँ कि आपके लिए इंपॉर्टेंट टिप्स क्या है दोस्तों, जो इसका पार्ट टू आने वाला है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो अगर जो पार्ट टू में मैं बताता हूँ, जितने भी क्वेश्चन बताएँगा वहाँ से आपको सेवेंटी परसेंट देखने को मिल जाएंगे, और बाकी जो इसमें बताए गए हैं क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर दोनों पार्ट में से आप क्वेश्चन करते हैं तो सेवेंटी परसेंट आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, तो वहाँ से आप सभी क्वेश्चन को देख पाएंगे। तो यहाँ पर एक बार आपको मैं बता रहा हूँ, बाकी आप इसकी पीडीएफ वहाँ से टेलीग्राम से डाउनलोड कर पाएंगे। टेलीग्राम की ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से जाकर आप सीधे चेक कर लीजिएगा। ये पेपर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसे ज़रूर एक बार रिवाइज करिएगा। आपके पास टाइम है तो फटाफट से इन क्वेश्चनों को रिवाइज करिएगा। ट्वेंटी टू तारीख को आपका पेपर है तो उनके लिए बेनिफिट रहेगा आपके लिए। और आप जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उन्हें आप ज़्यादा ना देखें क्योंकि आपका सिलेबस चेंज हुआ है, ठीक है। आप दो हज़ार उन्नीस का पेपर देख सकते हैं, ठीक है। बाकी ये सैंपल पेपर या फिर आप क्वेश्चन बैंक से अच्छी तरीके से तैयारी कर सकते हैं, जो एमपी बोर्ड ने जारी की हैं क्वेश्चन बैंक सैंपल पेपर, इन दोनों से आप अच्छी तरीके से तैयारी कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए इस वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।